हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे YouTube channel R J GYAN CLASSES में। तो ये है टेस्ट सीरीज नंबर 121 जो कि प्रयागराज डिवीज़न का क्वेश्चन है। नॉर्थ सेंट्रल रेलवे के अंतर्गत आता है ये डिवीज़न। और ये जो इसका एग्जाम डेट है 27 अक्टूबर 2023 को इसका एग्ज़ाम हुआ था और इसी क्वेश्चन से हमने टेस्ट लिया था 12 नवंबर 2023 को। और ये जो ये जो एग्ज़ाम है इसका रिजल्ट भी आया था। इसमें जो प्रथम रैंक और द्वितीय रैंक <clears throat> उसके बाद के भी कई रैंक जो है हमारे विद्यार्थी ने लाया था, जो कि पहले पार्ट के वीडियो में बताया गया है। आप पहले पार्ट में एक्सप्लेन भी अच्छा किया गया है और जानकारी भी बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन थे, तो पहला पार्ट ज़रूर देखिएगा। यदि आपने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दिया जाएगा, आप जाके उसको देख सकते हैं। एक से लेके क्वेश्चन नंबर वन से लेके क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सिक्स तक को बताया गया था ये part-1 में। और ये है part-2 का वीडियो, इसमें 57 से चलेंगे और 110 क्वेश्चन टोटल ख़त्म कर देंगे। टोटल इसमें जो क्वेश्चन है वो एक सौ छियासठ है, 166 है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। और शुरू करने से पहले यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो यदि पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि जो भी वीडियो बनता है उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। चलिए शुरू करते हैं, 56 से ही शुरू करते हैं। 56 नंबर जो क्वेश्चन है उसमें है कि which of the following is passenger grievance redressal portal, मतलब जो शिकायत निवारण निवारण पोर्टल है इनमें से कौन सा है, तो वो है रेल मदद। ठीक है, रेल मदद ये क्या है, शिकायत निवारण पोर्टल है। रेल मदद जो है इसमें रेल मदद में एम ए डी ए डी का एक फुल फॉर्म भी होता है जो आपको याद करना चाहिए, मदद। ठीक है, इसका होता है mobile application, mobile application for desired assistance during travel, mobile application for desired assistance during travel, ये इसका फुल फॉर्म होता है। और ये जो रेल मदद है वो आर पी ग्राम्स के का ही एक भाग है और आर पी ग्राम्स का भी आपको फुल फॉर्म याद रखना है। जो आर पी ग्राम्स होता है रेलवे में होता है उसका फुल फॉर्म होता है R P G R A M, R P G R A M S. ये जो आर पी ग्राम्स होता है इसका फुल फॉर्म होता है railway passenger grievance redressal and management system. ठीक है, तो ये भी आप याद रखिएगा। जो रेल मदद का हेल्पलाइन नंबर है वो 139 है, वो भी आपको क्वेश्चन में पूछा गया है कि रेलवे मदद के हेल्पलाइन नंबर क्या होता है, तो 139 होता है। ठीक है, और भी इसमें ऑप्शन है उसको भी हम लोग देखेंगे। I R E P S, ठीक है, इसका जो फुल फॉर्म होता है Indian railway e procurement system होता है। और ये जो है टेंडर या कॉन्ट्रैक्ट से रिलेटेड है। टेंडर या कॉन्ट्रैक्ट के काम जो रेलवे में होते हैं ऑनलाइन, वो I R E P S के माध्यम से होते हैं, इसी पोर्टल पे होते हैं। तो इसका जो फुल फॉर्म हो जाएगा Indian railway e procurement system. उसके बाद अगला ऑप्शन जो है वो है एच आर एम एस।
ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट सिस्टम, ठीक है। और ये सारे जो ऐप हैं ये race are rail, railway employ self service, इसका फुल फॉर्म होता है रेलवे एम्प्लॉय सेल्फ सर्विस। और इन सारे जो ऐप हैं इन सबको जो डेवलप करने वाला है वो है क्रिस, ठीक है, centre for railway information system, उसका भी फुल फॉर्म याद रखिएगा। तो आप बिल्कुल से सभी जो वर्ड दिए गए हैं इनमें चारों ऑप्शन उन सबके फुल फॉर्म याद रखेंगे, उसके बारे में इंफॉर्मेशन रखेंगे, तभी एग्ज़ाम में टॉप करेंगे। और यही कारण है कि फुल पूरी तरह से इन्फॉर्मेशन यहाँ से दिया जाता है, जिसके कारण विद्यार्थी टॉप करते हैं। चलिए 57 नंबर क्वेश्चन देखते हैं आगे <clears throat> क्या है। What is the width of metre gauge rail line. जो रेल लाइन होते हैं उसमें तीन प्रकार के गेज मुख्य तौर पर रखा गया है। एक मीटर गेज है, एक नैनो गेज है और एक ब्रॉड गेज है, जो कि अभी अधिकतर जो रेल लाइनें हैं वो ब्रॉड गेज ही कर दी गई है, जिसका गेज होता है सोलह सौ छिहत्तर एम एम, ठीक है, सोलह सौ छिहत्तर एम एम होता है। तो ये सब आपको याद रखना है। जो ब्रॉड गेज होगा वो सोलह सौ छिहत्तर एम एम होगा, बीजी। इसका जो गेज होगा वो सोलह सौ छिहत्तर एम एम। ये गेज जो होता है, दो रेल्स हैं, इसके इनर फेस से इसके इनर फेस के बीच की जो दूरी होती है वही होता है गेज, रेलवे का गेज, ठीक है। मीटर गेज, मीटर नाम से ही स्पष्ट है, एक हज़ार एम एम का होता है, यानी एक मीटर का होता है। नैरो गेज जो होता है सात सौ बासठ एम एम का एक होता है और एक छः सौ दस एम एम का होता है। तो छः सौ दस एम एम वाला जो है ये न्यू जलपाईगुड़ी या दार्जिलिंग के जो इलाके हैं उसमें इस तरह के गेज का इस्तेमाल किया जाता है, छः सौ दस। एक स्टैंडर्ड गेज भी होता है चौदह सौ पैंतीस एम एम, एक हज़ार चार सौ पैंतीस एम एम का स्टैंडर्ड गेज भी होता है, वो भी याद रखिएगा। टॉलरेंस अभी कुछ दिन पहले एक एग्जाम में पूछा गया था और हमने टेस्ट में उस क्वेश्चन को डाला भी था। कि टॉलरेंस भी आपको याद रखना है। जो ब्रॉड गेज होता है उसका टॉलरेंस स्ट्रेट ट्रैक, अगर सीधी ट्रैक है तो माइनस छः से लेके प्लस छः तक का टॉलरेंस होता है, और मीटर गेज है तो माइनस थ्री से लेके प्लस सिक्स तक का टॉलरेंस होता है। और इसमें एक रेडियस निकाल के भी एक टॉलरेंस होता है, लेकिन वो अभी एग्जाम में आया नहीं है कभी, तो उस तरह के क्वेश्चन को डिस्कस नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर। तो इसका जो आंसर हो जाएगा, मीटर गेज पूछ रहा है तो वन मीटर हो जाएगा, एक नंबर ये ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। और इसका रेल मदद करेक्ट है। आगे देखते हैं question number fifty eight, fifty eight number question देखते हैं। Average of following measuring instrument in descending order of accuracy in measurement, that is highest accuracy instrument first and lowest accuracy instrument last. मैं जो इंस्ट्रूमेंट दिए गए हैं आपको उसमें क्या करना है कि जिसकी हाईएस्ट एक्यूरेसी है उसको पहले करना है और जिसकी एक्यूरेसी कम है वो लास्ट में करना है, और इस तरह से आपको सजाना है, ठीक है। तो हम लोग चलो शुरू करते हैं। इसमें जो ए ऑप्शन है इसमें स्लिप गेज <clears throat> सबसे पहले होगा, माइक्रोमीटर बाद में होगा, फिर वर्नियर कैलिपर होगा और फिर स्टील स्केल होगा। तो ए इसका करेक्ट माना जाएगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 59।
Mechanical department at division level is directly responsible for which of the following. जो मंडल स्तर जो होते हैं डिवीज़न लेवल पर, वो मैकेनिकल का जो विभाग का जो काम होता है, जब एक्सीडेंट होते हैं, ये एक्सीडेंट से रिलेटेड क्वेश्चन है। और एक्सीडेंट एंड डिजास्टर मैनेजमेंट का आपने वीडियो भी देखा होगा, बहुत ही शानदार वीडियो बना था और उसका जो मटेरियल भी, भी है बहुत अच्छा है, जिसको ये, ये वेलफेयर इंस्पेक्टर में, जेई में या A W M E के जो एग्ज़ाम होते हैं, वो सभी एग्ज़ाम के लिए बहुत ही यूज़फुल वो पीडीएफ है और जो भी यहाँ से जुड़े हुए होते हैं उनको दिया जाता है। और यही कारण है कि अच्छे मार्क्स आते हैं यहाँ से जुड़े हुए लोगों के लिए, दिन रात मेहनत किया जाता है। तो ये जो क्वेश्चन है वो डिजास्टर मैनेजमेंट से रिलेटेड है और उसमें मैकेनिकल डिपार्टमेंट का डिवीज़न लेवल पर जो होता है वो रोल होता है रेस्क्यू रिलीफ एंड रेस्टोरेशन, ठीक है। तो 59 नंबर जो क्वेश्चन है इसका आंसर हो जाएगा B, rescue relief and restoration. आगे देखते हैं question number 60। To issue major penalty following schedule is used. जो मेजर पेनल्टी इशू किया जाएगा तो उसमें कौन सा फॉर्म, स्टैंडर्ड फॉर्म इस्तेमाल किया जाएगा, तो ये एस एफ फाइव है। जो स्टैंडर्ड फॉर्म होते हैं कम से कम आपको 11 स्टैंडर्ड फॉर्म याद होने चाहिए। कितने याद होने चाहिए? 11। तो 11 स्टैंडर्ड फॉर्म याद करना बहुत ही आसान है। इसको 2 दिन 3 दिन जब भी पढ़ने बैठिए तो एक बार स्टैंडर्ड फॉर्म लेके बैठ जाइए, ठीक है। <clears throat> एक दो दिन में याद हो जाएगा। फिर जैसे जैसे आप टेस्ट यदि देते हैं या और भी मटेरियल रेगुलर पढ़ते हैं तो जैसे जैसे क्वेश्चन आपके आँख के सामने आते जाएंगे और याद होते जाएंगे। इसी तरह से याद होता है, एक बार में कुछ होता नहीं है। धीरे धीरे जो है ज्ञान का तालाब धीरे धीरे ही बढ़ता है। चलिए हम आपको एक बार रिवीजन कराते हैं। हालांकि कई वीडियो में हमने स्टैंडर्ड फॉर्म एक से लेके सभी बता दिया था। पहला जो होता है एस एफ वन, वो होता है सस्पेंशन, ठीक है। इसको जो है सस्पेंशन मतलब काम से हटा देना या निलंबित इसको कहा जाता है, और वो पेनाल्टी की श्रेणी में नहीं आता है, ये भी क्वेश्चन आता है, इसको भी ध्यान रखिएगा। दूसरा जो एस एफ टू होता है वो होता है डीम्ड सस्पेंशन, माने माना गया, माना गया निलंबन, यानी कि यदि कोई कर्मचारी जो किसी प्रकार की घटना में शामिल होने की वजह से 48 आवर्स से ज़्यादा समय तक अगर जेल में बिता चुका है, लेकिन रेलवे को उसका पता नहीं है, लेकिन बाद में पता चला कि 48 आवर्स से ज़्यादा से आप जेल में हैं, तो उस जब उस समय से जब वो 48 आवर्स के पीरियड के बाद का पता चला और जब वो गया था उस समय से उसको सस्पेंशन माना जाता है। ये नहीं कि पता चलने के समय, पहले के समय से सस्पेंशन माना जाता है और उसी को कहा जाता है डीम्ड सस्पेंशन, माना गया सस्पेंशन या माना गया निलंबन। तो एस एफ टू में है उसका। एस एफ थ्री है जो सस्पेंशन हो जाएगा तो उसमें कुछ अलाउंसेस भी उसको रेल कर्मचारी को दिए जाते हैं, क्योंकि सस्पेंशन के दौरान जो है परिवार के खाने पीने या भत्ता के नाम पर आप उनको ये सब्सटीट्यूट मिला जाता है, सब्सिस्टेंस अलाउंस मिला जाता है, जीवन निर्वाह भत्ता। इसकी स्वीकृति जो है स्टैंडर्ड फॉर्म थ्री से होती है, एस एफ थ्री से। एस एफ फोर जो होता है रिवोकेशन ऑफ सस्पेंशन, यानी निलंबन के बाद पुनः बहाली, ठीक है। <clears throat> तो स्टैंडर्ड फॉर्म फोर भी याद रखिएगा। स्टैंडर्ड फॉर्म फाइव है मेजर पेनाल्टी, जो कि ये क्वेश्चन में दिया गया है। सिक्स में क्या है, रिफ्यूजिंग ऑफ जो डॉक्यूमेंट जो होता है उसको इंस्पेक्ट करने से रिफ्यूज़ करने का जो होता है स्टैंडर्ड फॉर्म ये सिक्स वो है, ठीक है। जब ये लगता है कि जो एक्स्ट्रा कोई डॉक्यूमेंट्स है वो मांगना कोई ज़रूरी नहीं है, ठीक है, सज़ा बहुत ही ये है तो उसमें मना किया जा सकता है। तो ये सब छः होता है refuse of permission to inspect document. उसके बाद स्टैंडर्ड फॉर्म जो सेवन होता है वो होता है जो अपॉइंटिंग अथॉरिटी होती है उसकी नियुक्ति के लिए जो स्टैंडर्ड फॉर्म इस्तेमाल किया जाता है वो है S F seven. Standard form eight जो है अपॉइंटिंग ऑफ प्रेजेंटिंग ऑफिसर के लिए नियुक्ति के लिए होता है स्टैंडर्ड फॉर्म एट। नाइन जो है वो कैंसिल कर दिया गया है, नाइन स्टैंडर्ड फॉर्म नाइन नहीं है वर्तमान में। टेन क्या है, ए, <clears throat> जो कॉमन प्रोसीडिंग होता है उसमें जो आम कार्रवाई जिसको कहा जाता है, हैं, जो एक ही एक ही तरह का कोई काम गलत काम हुआ है रेलवे कर्मचारी के द्वारा और दो से अधिक दो से या अधिक कर्मचारी उसमें लिप्त हैं, हैं, ठीक है, तो इस तरह के जो केस में स्टैंडर्ड फॉर्म टेन का इस्तेमाल किया जाता है, जिसका कहा जाता है disciplinary action in common proceeding, disciplinary action in common proceeding, ये कहा जाता है एस एफ टेन में। एस एफ टेन का ए जो होता है appointment of inquiry officer in common proceeding, जो कॉमन प्रोसीडिंग जो होगा उसमें इंक्वायरी ऑफिसर की जो नियुक्ति होगी उसमें चार्जशीट लगाने के लिए वो होता है एस एफ टेन का ए। एस एफ टेन का बी जो होता है appointment appointment of presenting officer होता है, ठीक है, ये तो एस एफ टेन का बी ये होता है। एस एफ इलेवन माइनर पेनल्टी होता है। तो इतना आप जरूर आप याद रखिएगा। इसके बाद के जो पेनल्टी पेनल्टी स्टैंडर्ड फॉर्म है वो रिटायर रेल कर्मचारी के लिए है और वो राष्ट्रपति के हाथ में सीधे जाता है। तो सिक्सटी नंबर क्वेश्चन का हो जाएगा बी। आगे देखते हैं question number sixty one, for which purpose standard form seven. देखिए स्टैंडर्ड फॉर्म सेवन किस पर्पस से इस्तेमाल किया जाता है, अभी हमने आपको बताया कि जो इंक्वायरी ऑफिसर जो होता है उसकी नियुक्ति के लिए स्टैंडर्ड फॉर्म सेवन का इस्तेमाल किया जाता था और अपॉइंटमेंट ऑफ जो प्रेजेंटिंग ऑफिसर होते हैं उसकी नियुक्ति के लिए स्टैंडर्ड फॉर्म इस्तेमाल किया जाता है कौन सा, एट, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा बी। आगे देखते हैं question number sixty two, under which rule of under disciplinary and appeal rule holding of inquiry of chargesheet is not mandatory in certain condition. मतलब अनुशासनात्मक अनुशासनात्मक और अपील नियमों के किस नियम के तहत कुछ शर्तों में आरोपी की जांच करना अनिवार्य नहीं है, तो यह है रूल चौदह का दो, ठीक है।
आगे देखते हैं, ये भी बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है, बहुत एग्जाम में आ चुका है, ज़रूर याद रखिएगा। जितने भी क्वेश्चन आपको प्रीवियस में मिलेंगे वो बहुत सारे डिपार्टमेंट में आए हुए हैं, और यही कारण है कि जो टेस्ट जो हमारा चलता है वो हर टेस्ट प्रीवियस पेपर से चलता है और उसी को थोड़ा सा मॉडिफाइड किया जाता है उस क्वेश्चन को। और आपको हर पूरे भारत भर में जहाँ भी एग्ज़ाम हो रहे हैं सारे क्वेश्चन से हर संडे आप अवगत होते रहेंगे और आपका रिजल्ट एकदम पक्का हो जाएगा, ठीक है। उसी के हिसाब से मटेरियल भी तैयार किए जाते हैं जो कि आपके लिए बहुत ही यूज़फुल होता है। 63 नंबर क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। Nowadays online pass is issue on. अभी जो वर्तमान में ऑनलाइन पास हम लोग इशू जो ले रहे हैं वो कहाँ है, एच आर एम एस के माध्यम से होता है। बहुत ही आसान सा क्वेश्चन था। क्वेश्चन नंबर 64 देखिए, how many full set privilege pass are given in group A officer of Indian railway in a year. भारतीय रेलवे में जो एक श्रेणी के जो अधिकारी हैं उनको फुल सेट प्रिविलेज पास पूरे छः मिलते हैं, ठीक है। लेकिन जो टेक्नीशियन है, आर्ट, आर्टिजन है, उनको मिलता है सिर्फ तीन मिलता है, ठीक है। वो भी फाइव इयर्स अगर सर्विस कंप्लीट हो गया है तो, यदि फर्स्ट ज्वाइनिंग है तो आपको पाँच साल तक एक पास ही मिलेंगे और वो AC first AC third AC के होंगे, ठीक है, येलो कलर के होंगे। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर sixty five. Sixty five देखिए, in accident manual train parting is under. जो एक्सीडेंट मैनुअल है उसमें ट्रेन पार्टिंग किसमें आता है? Train parting is under J class में आता है, जे क्लास में, ठीक है। इसमें क्या होता है, फेलुअर ऑफ रोलिंग स्टॉक या ट्रेन पार्टिंग जिसमें आता है जे क्लास में। इसमें क्या होता है कि एक्सीडेंट में ए से लेके आर तक टोटल 16 बनाए गए हैं। ए से आर तक अगर जोड़ेंगे तो 18 होगा, लेकिन आई और ओ को उसमें नहीं रखा गया है। टोटल 16 क्लास ए से लेके आर तक बनाए गए हैं। हर अक्षर का कोई ना कोई मीनिंग है एक्सीडेंट के व्यू से। इस तरह के एक्सीडेंट होंगे तो ये क्लास में आएगा, उस तरह के एक्सीडेंट होंगे तो वो क्लास में आएगा। जैसे ए, ए क्लास हम लोग लेते हैं तो ए क्लास में क्या होता है, कॉलिजन, ठीक है। कॉलिजन अगर होता है तो ए क्लास में आएगा। फायर यदि होता है ट्रेन में तो वो बी क्लास के एक्सीडेंट में आएगा। <clears throat> सी क्लास का जो एक्सीडेंट है वो होता है लेवल क्रॉसिंग या जो ट्रैफिक है उसमें train run into level crossing या रेड सिग्नल, इस तरह के जो एक्सीडेंट होते हैं वो सी क्लास में होते हैं, ठीक है। उसके बाद डी क्लास में होता है ड्रिलमेंट, ई से होता है other type, other train accident जो होता है ई क्लास वो होता है अदर ट्रेन एक्सीडेंट। एफ में होता है एवर्टेड कॉलिजन। जे टाइप जो होता है failure of engine and rolling stock होता है, जो कि ट्रेन पार्टिंग उसी में आता है। तो 65 का हो जाएगा ए। जे का जो क्लास है जे वन से लेके जे टेन तक है, ठीक है।
जिसमें पिछले जो एक दो दिन पहले कोई टेस्ट हुआ था हमारा, हमारा ही टेस्ट हुआ था, उसमें जे वन के बारे में पूछा गया था कि जे वन का क्या मतलब है। तो failure of engine hauling, failure of engine hauling a train carrying passenger, ठीक है। और जे टू है not carrying passenger. तो जे वन से जे टेन, जे टेन भी याद करना है। जो हमने डिजास्टर मैनेजमेंट का जो पीडीएफ बनाया है वो लास्ट में ए से लेके आर तक के जितने भी एक्सीडेंट के क्लास हैं वो टोटल उसमें दिया हुआ है, उसको ज़रूर पढ़िएगा। जो मेन मेन है उसको ज़रूर पढ़ लीजिएगा। जो आ गया एग्जाम में, जैसे जे आ गया तो ज़रूर पढ़ना है, ए आ गया, बी आ गया तो उसके बारे में टोटल पढ़ लेना है, ठीक है, क्योंकि अगले एग्जाम में उस तरह के क्वेश्चन आ जाते हैं। तो इस तरह से एक्सीडेंट के कुछ रूल्स थे जो हमने आपको बताया। आगे देखते हैं <clears throat> question number 66, fire in train is classified which class of accident. जो फायर होते हैं हमने बताया बी क्लास में होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा बी। आगे देखते हैं question number 67, which of the following is same of technology designed to prevent of two train. अच्छा <clears throat> मतलब ये टेक्नोलॉजी एक विकसित किया गया है जो दो ट्रेनों को रोकने के लिए डिजाइन की गई है, ठीक है। ये है कवच। कवच क्या है, एक्सीडेंट के नहीं होने देता, दो ट्रेनों हैं उनको रोकने का ये काम करता है। और ये जो कवच है वो उसका एक अन्य नाम भी है टी सी ए एस, ठीक है, train collision avoid avoidance system, ये इसका टी सी ए एस कवच का ही नाम है, दूसरा नाम है। Other name of Kavach is train collision avoidance system, ये भी याद रखिएगा। तो इसका आंसर जो हो जाएगा 67 का वो हो जाएगा बी। आगे देखते हैं question number 68, the disaster management plan 2019 issue by the Indian railway safety director contains guideline related to. जो डिजास्टर मैनेजमेंट प्लान 2019 में इंडियन रेलवे के द्वारा इशू किया गया है उसमें कौन-कौन से आते हैं, यही आपसे पूछा रहा है। ए है क्या है, फूड, अर्थक्वेक, साइक्लोन हैं, man made disaster like terrorism E T C, ये सब भी डिजास्टर के आपदा के क्षेत्र में ही आते हैं। जो अर्थक्वेक, भूकंप हो गया, फ्लड्स मतलब बाढ़ आ गया, साइक्लोन आ गया जो तूफान आते हैं, या मैन मेड मतलब इंसान के द्वारा ही जो आतंकी घटना इस तरह की होती है, वो पूरे डिजास्टर मैनेजमेंट के अंतर्गत उसको लिया गया। Crowd management, role of RPF in crowd, crowd control, ये भी है। तो इसका मतलब क्या है कि all of the train accident भी डिजास्टर मैनेजमेंट में आता है। तो इसका मतलब है कि 68 का आंसर हो गया डी, ठीक है। ये दिशा निर्देश दिया गया था डिजास्टर मैनेजमेंट प्लान 2019 में, जो कि इंडियन रेलवे के द्वारा इशू किया गया था। तो 68 नंबर क्वेश्चन का हो जाएगा डी। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 69, चलिए 69, which of the following class of A R T. देखिए ए आर टी के जो ट्रेन होते हैं जब एक्सीडेंट होता है तो उस समय ए आर टी के तीन क्लास होते हैं। जो पहला A R T A class का जो ए आर टी होगा सिर्फ उसी में 140 टन क्रेन का इस्तेमाल किया जाता है, बाकी बी क्लास सी क्लास में 140 टन क्रेन का इस्तेमाल नहीं किया जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा ए। आगे देखते हैं question number 70, what is S L I use in 140 ton crane. जो 140 टन क्रेन जो होता है उसमें एस एल आई का होता है सेफ लोड इंडिकेटर, ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 71। जब कोचिंग स्टॉक से कुछ क्वेश्चन आ गए हैं। पहला जो पहले इससे पहले जो एग्ज़ाम होते थे 124 नंबर टेस्ट से पहले, उसमें ऊपर ऐसे क्वेश्चन रखे जाते थे जो सभी डिपार्टमेंट के लिए यूजफुल है। उसके बाद कोचिंग स्टॉक का रहता था, फिर वैगन स्टॉक का रहता था। टोटल 110 क्वेश्चन पूरा किया जाता था सभी के लिए। अभी क्या है, टेस्ट को बिल्कुल अलग कर दिया गया है। ए क्लास जो कैरेज वर्कशॉप है उसको ए ग्रुप का टेस्ट होता है, जो वैगन वर्कशॉप है उनका बी ग्रुप का टेस्ट होता है, और जो कैरेज एंड वैगन वर्क जो है सी एन डब्ल्यू में है ओपन लाइन में, उनका सी ग्रुप का टेस्ट होता है, और डी ग्रुप में ए डब्ल्यू एम ई का टेस्ट होता है, और एक वेलफेयर इंस्पेक्टर का भी अलग से टेस्ट होता है। ऐसे ऐसे बांट दिया गया है। तो आप किसी को किसी और क्वेश्चन का पढ़ने का ज़रूरत नहीं। जैसे आप वैगन वर्कशॉप में हैं तो आपको कोचिंग स्टॉक के क्वेश्चन पढ़ने की और कंफ्यूज होने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपको वही क्वेश्चन मिलेंगे जो एग्ज़ाम में आपके आएंगे, ठीक है। इस तरह से टेस्ट अब लिए जाते हैं और यही कारण है कि बहुत ही अच्छा रिजल्ट रहता है यहाँ से। Full form of P E A V is, P E A V का ये तो बहुत ही आसान सा क्वेश्चन था, पैसेंजर इमरजेंसी अलार्म वॉल्व, ठीक है, पैसेंजर इमरजेंसी अलार्म वॉल्व जो कि ऑप्शन नंबर सी में है। आगे देखते हैं question number 72, with reference to air brake system of ICF coaches, which amongst the following is the correct, correct full form of PESD? PESD का फुल फॉर्म पूछ रहा है और इसमें कोई विशेष नहीं है, तो passenger emergency alarm signal device, ये ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 73 देखिए, which of the following is not true for Vande Bharat train. Vande Bharat के संबंध में इनमें से कौन सा सही नहीं है, वंदे भारत के संबंध में कौन सा सही नहीं है यही पूछ रहा है, ठीक है। इट हैज़ फास्ट एक्सेलरेशन, ये भी सही है, फास्ट एक्सेलरेशन है, बिल्कुल सही है। At both end it has driving trailer car, ठीक है, ये भी सही है। डीटीसी जो होता है बोथ एंड होता है। चार, ए, जो, ए, चार प्रकार, एक इसका बेसिक यूनिट में चार प्रकार के कोच होते हैं। मोटर कोच होता है, ड्राइविंग ट्रेलिंग ट्रेलर कोच होता है, नॉन ड्राइविंग ट्रेलिंग कोच होता है, फिर मोटर कोच होता है। इस तरह से चारों बेसिक यूनिट के अलग-अलग हैं, ए बी सी डी समझिए एक तरह से, ठीक है। और चार बेसिक यूनिट मिला के एक यूनिट बनता है। 16 ट्रेन का ये कोच होता है वंदे भारत एक्सप्रेस, ठीक है। तो बोथ एंड में ड्राइविंग ट्रेलिंग कार, ये भी सही है। It It needs to a locomotive to run, इसको दौड़ाने के लिए यानी चलाने के लिए लोकोमोटिव की आवश्यकता होती है, बिल्कुल गलत है। वंदे भारत को चलाने के लिए किसी भी प्रकार की लोकोमोटिव की ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि हर एक कोच के बाद एक मोटर कोच इसमें लगाया जाता है, जो 50% जिसको कहा जाता है एनर्जी दिया जाता है, ठीक है। तो इसका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्योंकि ये गलत है तो गलत वाला ही पूछ रहा था, तो सी इसका सही हो जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं डी नंबर ऑप्शन देखिए, it has wheel mounted disc brake system, ये भी सही है। जो इसमें ब्रेक सिस्टम जो इस्तेमाल किया गया है वो व्हील माउंटेड किया गया है। एल एच बी में क्या है, axle mounted disc brake system किया गया है, और आई सी एफ में बोगी माउंटेड ब्रेक सिलेंडर किया गया है, ठीक है। आगे देखते हैं question number 74, transportation code of vestibule class, vestibule second class 3 tier sleeper coach fitted with self generating electrical equipment. मतलब वेस्टिबुल जैसे ही अगर आपको बोलता है किसी भी कोड में, कोच कोड में, जो आईसीएफ में ही इसका इस्तेमाल किया जाता है और एलएचबी में भी किया जाता है, तो डब्लू पहले ज़रूर होगा, वेस्टिबुल इसका मीनिंग होता है, ठीक है। सेल्फ जनरेटिंग अगर है तो जी होगा, <coughs> स्लीपर है तो एस होगा, और सी एन का मतलब होता है 3 टायर, तो इसका आंसर हो जाएगा बी। अगला जो क्वेश्चन है वो 75 नंबर, इसमें क्या है कि 75 नहीं, हाँ 75, L W C Z D A C represent which type of L H B coach. L H B coach में L W C Z A C है, ठीक है। तो एल से हो गया एल एच बी, जब भी सबसे पहले एल हो तो समझ जाएँ कि वो कोच एल एच बी होगा। डब्ल्यू से हो गया वेस्टिबुल, ठीक है। सी जेड से हो गया चेयर कार, और डी से होता है डबल डेकर, और ए सी तो ए सी है ही, ठीक है। तो ऐसा डबल डेकर ही ऑप्शन सिर्फ डी में है, तो इसका आंसर हो जाएगा डी। आगे देखते हैं question number 76, L W L R R M represent which type of L H B coaches. ये पावर कार का कोड है L W L R R M, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर कितना है, 77, ठीक है। Number of wide damper is you is L H B coaches. Wide damper L H B में एक बोगी में दो होते हैं, तो एक कोच में वाइड डैम्पर होगा 4। ऐसे टोटल डैम्पर एक बोगी में 9 होते हैं और कोच में 18 होते हैं। और इस तरह से यदि एल एच बी बहुत सारे वीडियो में बताया भी गया है, लेकिन फिर से सुन लीजिए। यहाँ एक होता है प्राइमरी वर्टिकल डैम्पर, यहाँ एक होता है प्राइमरी वर्टिकल डैम्पर, ठीक है। यहाँ भी होता है प्राइमरी वर्टिकल डैम्पर और यहाँ भी होता है प्राइमरी, यानी 4 हो गए प्राइमरी वर्टिकल डैम्पर, ठीक है। एक होता है लेटरल डैम्पर, तो 5 हो गए। एक वाइड डैम्पर होता है और एक सेकेंडरी वर्टिकल डैम्पर यहाँ होता है, तो 7 हो गए। एक यहाँ वाइड डैम्पर और एक सेकेंडरी वर्टिकल डैम्पर है, तो कितना हो गया, 9 हो गया टोटल। और एक कोच में 9 यानी कि दो, एक, एक, एक बोगी में 9 यानी कि एक कोच में 18 हो गए। 77 नंबर क्वेश्चन का हो गया डी। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 78, For wheel sealing on a wheel set on L H B coach the reason may be. L H B coach में जो व्हील सेलिंग हो रहा है इसका क्या कारण हो सकता है? व्हील में जो सेलिंग आता है ना, जो कि 1.5 पॉइंट फाइव एम एम का डीप से ज़्यादा नहीं होना चाहिए और 40 एम एम से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो ये है W S P system not function function properly, जो डब्ल्यू एस पी सिस्टम है व्हील स्लाइड प्रोटेक्शन सिस्टम, वो अच्छा से काम नहीं कर रहा होगा। ब्रेक कैलिपर में जाम, जो ब्रेक कैलिपर होता है वो जाम हो सकता है। वन और बोथ ब्रेक सिलेंडर में डिफेक्टिव, एक या एक से अधिक जो ब्रेक सिलेंडर है वो डिफेक्टिव होंगे, तो इसका आंसर डी हो जाएगा। ये सभी कारण है व्हील सेलिंग के, ठीक है। तो 78 का हो जाएगा डी। आगे देखते हैं question number 79, at what interval I O H, ठीक है, I O H S S one को कहा जाता है और एस एस टू और एस एस थ्री को पी ओ एच कहा जाता है, ठीक है। तो at what interval I O H S S one of all type L H B coaches is to be done, तो ये 18 मंथ्स पर होता है एस एस वन यानी शॉप शेड्यूल वन, और <clears throat> एस एस टू जो होता है वो 36 मंथ पर होता है, सीधे इसका डबल, ठीक है। और एस एस थ्री जो होता है फिर उसका डबल 72 मंथ्स पर होता है। तो ये आप याद रखिएगा S S one, S S two, S S three. और जो किलोमीटर के रेफरेंस में यदि आपसे पूछा जाता है तो 6 लाख किलोमीटर यदि चल गई है एल एच बी की कोच तो एस एस वन होगा, 12 लाख अगर चले हैं तो एस एस टू होगा, और 24 लाख चले हैं तो एस एस थ्री होगा। तो 79 का हो जाएगा सी। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर एटी, एटी देखिए, what type of brake block are used in L H B coaches. L H B coach में ब्रेक ब्लॉक का इस्तेमाल नहीं किया जाता है, ब्रेक कैलिपर होता है, ब्रेक शू होता है, ठीक है, ब्रेक डिस्क होता है, लेकिन ब्रेक ब्लॉक नहीं होता है, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा डी। तो ये एल टाइप का इस्तेमाल होता है अंडर फ्रेम माउंटेड जो कोच होते हैं वैगन में, उसमें एल टाइप का होता है, और के टाइप जो होते हैं वो कोचिंग स्टॉक में या B M B S coach के केस में होते हैं के टाइप, ठीक है। तो 80 का हो जाएगा डी। आगे देखते हैं question number 81, what is the what is periodicity of shop schedule two in L H B coaches. छत्तीस छत्तीस मंथ यानी थर्टी सिक्स मंथ या 12 लाख किलोमीटर कोई भी पहले होता है तो उसी समय इसका एस एस टू होता है शॉप शेड्यूल टू, और एस एस वन जो होता है एटीन मंथ्स या सिक्स लाख किलोमीटर, और एस एस थ्री जो होता है वो सेवेंटी टू मंथ्स या ट्वेंटी फोर लाख किलोमीटर, ठीक है। तीन साल, छः साल, बारह लाख, डेढ़ साल, तीन साल, छः साल, याद रखिएगा डेढ़, तीन, छः और इधर छः, बारह और चौबीस। आगे देखते हैं question number eighty two, what is the length of L H B coach over C B C. C B C सी बी सी मतलब सी बी सी के सहित पूरे एल एच बी कोच की जो लंबाई होती है वो कितनी होती है सी बी सी सहित, ठीक है। <clears throat> तो वो होती है ट्वेंटी फोर थाउजेंड, ठीक है। और तेईस हज़ार पाँच सौ चालीस होता है वो केवल बॉडी का लेंथ ओवर बॉडी, ठीक है। तो ये हो जाएगा बी। आगे देखते हैं question number eighty three, the forge component in Fiat bogie. Fiat bogie में जो फोर्ज कंपोनेंट होते हैं, फोर्ज कंपोनेंट इसको कहा जाता है जो बहुत ही स्ट्रॉन्ग हो, ठीक है, और ये है जिसमें ड्यूरेबिलिटी ज़्यादा हो, ठीक है। तो उस तरह के जो कंपोनेंट्स हैं उसमें एक बोगी फ्रेम है, ठीक है, बोगी फ्रेम जो उसका है वो बोगी फ्रेम है, फोर्ज कंपोनेंट्स होता है एल एच बी के फिएट बोगी में। लेकिन जो डिपार्टमेंट ने इसका आंसर बी ही दिया था, इसके वजह से इसको हम लोग कंट्रोल आर्म ब्रैकेट ले रहे हैं बी, ठीक है। आगे देखते हैं question number eighty four, the type of painting system use for external paint of L H B coach cell. जो एल एच बी कोच की सेल की जो पेंटिंग सिस्टम है वो इपॉक्सी पी यू टाइप होती है painting, epoxy P U type painting, ठीक है। एटी फोर का हो जाएगा बी, ठीक है। इसको आप जो है आपके एग्जाम में यदि क्वेश्चन आते हैं तो आप डी ही लगाएंगे, डी, और यदि आपके ऑप्शन में बोगी फ्रेम होता है तो वही लगाएंगे, ठीक है। आगे देखते हैं question number eighty five, cartridge taper roller bearing C T R B is use in in wheel set of. Cartridge taper roller bearing C T R B का उपयोग फिएट बोगी में किया जाता है, सी टी आर बी का, ठीक है। ईमो कोच में नहीं किया जाता है, डेमो में नहीं किया जाता है, आई सी एफ में तो स्फेरिकल रोलर रोलर बेयरिंग का इस्तेमाल किया जाता है। तो इसके एटी फाइव का हो जाएगा ए। आगे देखते हैं question number eighty six, at originating station the brake power percentage of mail express train should be. जो ओरिजिनेटिंग स्टेशन जहाँ से गाड़ी स्टार्ट होगी वहाँ मेल एक्सप्रेस ट्रेन है, यानी कोचिंग स्टॉक का जो ट्रेन है उसमें हंड्रेड परसेंट बी पी सी होना चाहिए, ब्रेक पावर प्रतिशत, ठीक है। और इन रूट में नाइन्टी परसेंट होना चाहिए इन रूट में। ये दो क्वेश्चन याद रखिएगा। आगे देखते हैं eighty seven, the colour of brake pipe in coaching train. Coaching train में जो ब्रेक पाइप होता है उसका कलर होता है ग्रीन और फीड पाइप का होता है वाइट, और सेम वैगन स्टॉक में भी वही होता है। यदि कोई ब्रेक पाइप है तो उसका ग्रीन होगा और फीड पाइप है तो वाइट होगा। आगे देखते हैं eighty eight question number, a recently built coach with glass ceiling and large glass window are called. अभी हाल ही में जो एक कोच बना है जिसका आपको एल एच बी से ज़्यादा बड़े बड़े शीशे दिखाई देंगे, खिड़कियाँ दिखाएंगे और हल्का ग्री, ग्रीन कलर टाइप का होगा, उसको विस्टा डोम कोच कहा जाता है, विस्टा डोम, ठीक है। एटी एट का हो जाएगा सी। आगे देखते हैं question number eighty nine, Which of the following is a feature of tight lock coupler? Tight lock coupler जो होते हैं H type C B C tight lock coupler जो एल एच बी में इस्तेमाल किया जाता है। तो इसमें क्या है कि एंटी क्लाइमिंग जो फीचर होता है वो क्या होता है कि जब गाड़ी एक्सीडेंट होते हैं तो उस केस में जब गाड़ी जब एक्सीडेंट होगा तो एक कोच दूसरे कोच के ऊपर नहीं चढ़ेगा, जिससे कि मेजर एक्सीडेंट होने के चांसेस बिल्कुल कम होता है। और इसी को कहा जाता है एंटी क्लाइमिंग फीचर, जो कि H type tight lock C B C coupler जो एल एच बी में इस्तेमाल किया जाता है वही है। तो इसका आंसर हो जाएगा ए, जिसमें लिखा हुआ है कि it provide anti climbing feature to prevent coaches on riding one above to another in case of accident. ठीक है, आगे देखते हैं question number 90। What is the correct value of air pressure in feed pipe? जो main line passenger coach of Indian railway, मतलब जो फीड पाइप है उसी के एयर प्रेशर पूछ रहा है। तो फीड पाइप में होता है सिक्स के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर का प्रेशर होता है और ब्रेक पाइप में होता है फाइव के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर। ये फीड पाइप पूछ रहा था तो इसका आंसर ए हो जाएगा। 91 देखिए, विद the जो कोचेज जो होते हैं उसमें आपको एक कन्फ्यूज़न आएगा इसमें। सी आर कंट्रोल रिजर्वायर जो होता है इसकी कैपेसिटी होती है छः लीटर की, सभी कोचों में छः लीटर की ही होती है। इससे पहले के जो कंट्रोल रिजर्वायर थे आई सी एफ में, पुराने वाले कन्वेंशनल जो आई सी एफ कोच थे उसमें नौ लीटर का होता था। कहीं कहीं ये भी आपको पढ़ने को मिल जाएगा, लेकिन अब ऐसा कुछ भी नहीं है। आप एल एच बी हो या आई सी एफ हो या वैगन हो या कोई भी कोच हो, उसमें कंट्रोल रिजर्वायर की जो कैपेसिटी होती है वो छः लीटर की होती है और उसमें प्रेशर होता है फाइव के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर का, बी पी के प्रेशर के समान होता है फाइव के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर का। और जो ए आर जो होता है एक्सिलरी रिजर्वायर, उसमें फीड पाइप से चार्ज होता है, उसको चार्ज किया जाता है, इसलिए उसमें सिक्स के जी पर सेंटीमीटर, सेंटीमीटर स्क्वायर का प्रेशर होता है। और इसकी जो कैपेसिटी होती है कोचिंग स्टॉक में दो सौ लीटर की होती है और वैगन स्टॉक में डेढ़ सौ, सौ लीटर की होती है। ठीक है, तो याद रखेंगे। आगे देखते हैं question number 91। With the increase in numerical value of riding index passenger comfort, मतलब कह रहा है कि इसका मीनिंग ये है कि न्यूमेरिकल वैल्यू यानी कि आप जानते हैं कि जो आई सी एफ कोचेस होता है उसका राइडिंग इंडेक्स 3.5 होता है। तो अगर 3.5 से राइडिंग इंडेक्स 4 हो गया या 5 हो गया तो ये अच्छा होगा, कंफर्टेबल होगा कि नहीं होगा? तो ये बिल्कुल गलत है, कंफर्टेबल नहीं होगा। जितना राइडिंग इंडेक्स कम होगा उतना ही जो है कंफर्टेबल माना जाएगा। तो क्या होगा इसमें, राइडिंग इंडेक्स यदि बढ़ता है न्यूमेरिकल वैल्यू तो कंफर्ट क्या होगा, डिक्रीज होगा यानी घटेगा। तो इसका आंसर हो जाएगा बी। ठीक है, और एल एच बी का जो राइडिंग इंडेक्स होता है वो 2.5 से लेकर 2.75 तक होता है, तो इसका 91 का हो जाएगा बी। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 92।
Which of the following commodities is transport which of the following commodities is transported using B T P N wagon. अच्छा, वैगन स्टॉक भी आ गया है। तो वैगन स्टॉक में बी टी पी एन जो होता है उसमें किस प्रकार के सामान का जो है ट्रांसपोर्टेशन किया जाता है, तो वो क्रूड ऑयल का इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि सीमेंट, स्टील और इस तरह से कुछ आएंगे नहीं, क्योंकि वो टैंक वैगन है बी टी पी एन, ठीक है। तो ये ऑयल ही इसमें आएगा, तो इसका ए हो जाएगा 92 का ए। आगे देखते हैं 93 का। Which of the following is an open wagon. Open wagon कौन सा होता है? बॉक्सन वैगन होता है, B C N covered wagon होता है, ठीक है। और B C N H L, B C N का ही हो गया, हाई लेंथ वाला हो गया B C N H L, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा ए। उसके बाद <clears throat> flat wagon होता है, जैसे बी एल सी है, ये थी फ्लैट वैगन है, B R N wagon. Container wagon है तो बी एल सी वैगन उसको कहा जाता है। हॉपर वैगन होता है वो होता है B O B R N wagon. Tank wagon B T P N होता है। उस तरह से कई प्रकार के वैगन होते हैं और उस सब के बारे में सबका डायमेंशन पढ़ना है, सबका टेयर वेट पढ़ना है, सबका लोड पढ़ना है, ठीक है। लेंथ ओवर हेड स्टॉक पढ़ना है, लेंथ ओवर जो है कपलर पढ़ना है और लेंथ ओवर बॉडी पढ़ना है, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा ए। आगे देखते हैं question number 94। How many inner races are provided in one E class C T R B used in Indian railway wagon. Railway wagon में ई क्लास का जो सी टी आर बी होता है उसमें रेसेस कितने प्रदान किए जाते हैं, तो वो दो दिए जाते हैं, ठीक है। इनर रेसेस 2 होता है। आगे देखते हैं 95, maximum permissible speed of empty B L C wagon. जो बी एल सी वैगन होता है या तो एम्प्टी हो या लोडेड हो, दोनों कंडीशन में उसकी जो स्पीड होती है वो 100 के एम पी एच की होती है, तो इसका हो जाएगा डी। आगे देखते हैं question number 96, in which of following circumstances BPC of end to end rake shall not be invalid. जो end to end BPC होती है, ठीक है, वो दो प्रकार के होते हैं, एक प्रीमियम एंड टू एंड और एक ऑर्डिनरी एंड टू एंड, ठीक है। दोनों में अलग अलग कंडीशंस हैं और टेस्ट में सभी प्रकार के क्वेश्चन डाल के आपको पूरा तरह से बीपीसी कंप्लीट करा दिया जाएगा यदि आपने रेगुलर टेस्ट दिया है तो, ठीक है। तो इसमें क्या है कि यदि composition of rake is changed by 4 और मोर, 4 और 4 से अधिक वैगन यदि उसमें चेंज कर दिया गया है तो क्या होगा, बीपीसी इनवैलिड हो जाएगा। उसके बाद rake is stable to more than 24 hours, किसी भी यार्ड में या कहीं भी रैक 24 घंटा से ज़्यादा रुक गया तो ये क्या होगा, बीपीसी इनवैलिड हो जाएगा। Engine of rake is changed, engine से कोई मतलब नहीं है, इंजन का कोई जिक्र नहीं है, यदि इंजन चेंज होता है तो बीपीसी इनवैलिड नहीं होगा, ठीक है। तो इसका आंसर नहीं वाला पूछ रहा था, ठीक है, शैल not be invalid, तो ये हो जाएगा सी, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं question number 97, Permissible maximum limit of flat surface on train in BG wagon, जो बीजी मतलब ब्रॉड गेज, जो ब्रॉड गेज वैगन में फ्लैट सरफेस की जो लिमिट होती है वो 60 एम एम होती है। यदि कोचिंग स्टॉक में पूछा जाता तो उस समय 50 एम एम होता है, ठीक है। और जब फ्लैट सरफेस हो जाता है तो उसमें किस तरह के कैसे पहचानेंगे, यदि इन राउट इन रूट या इन रूट एग्जामिनेशन यदि कर रहे हैं तो उसमें एक हैमरिंग का आवाज़ आता है, इससे लगता है कोई हैमर से कंटिन्यू उस व्हील पर मार रहा है, इस तरह से साउंड आते हैं। तो ये भी क्वेश्चन बन गया है और पूछा भी गया है। साथ ही ये भी याद रखिएगा कि जो व्हील्स जो फ्लैट सरफेस जब हो जाता है वैगन का तो उस समय जो इसकी स्पीड होती है वो थर्टी के एम पी एच की होती है, या कोच में या वैगन में, दोनों में वही होती है, ठीक है। तो 97 का हो जाएगा बी। आगे देखते हैं question number 98, brake power certificate issue for premium end to end rake will be will be valid for how many days. जो premium end to end rake का जो ब्रेक बीपीसी जारी किया जाता है वो कितने दिन के लिए वैध होता है, तो 12 डेज़ के लिए वैध होता है और तीन दिन दिन का ग्रेस पीरियड उसको दिया जाता है, यानी कि ट्वेल्व प्लस थ्री डेज हो जाएगा। आगे देखते हैं question number 99, which type of brake block are used in bogie mounted brake system. B M B M B S जो होता है बोगी माउंटेड ब्रेक सिस्टम, इसमें किस प्रकार के ब्रेक ब्लॉक का इस्तेमाल किया जाता है, तो वो के टाइप का ब्रेक ब्लॉक इस्तेमाल किया जाता है। हमने बताया भी था कि एल टाइप जो है अंडर फ्रेम माउंटेड में इस्तेमाल किया जाता है और बी एम बी एस में के टाइप का इस्तेमाल किया जाता है। What is tare weight of box N H L wagon, जो बॉक्स एन एच एल वैगन होता है उसका टेयर वेट पूछ रहा है, ठीक है, तो होता है बीस पॉइंट छः टन, यानी ट्वेंटी पॉइंट सिक्स टन। इसका एक्सल लोड जो होता है बॉक्स एन एच एल का वो ट्वेंटी नाइन पॉइंट नाइन टन होता है। पे लोड जो होता है वो सेवेंटी वन टन का होता है और ग्रोस लोड होता है पे प्लस टेयर, यानी पे है सेवेंटी वन, ठीक है, और टेयर कितना है ट्वेंटी पॉइंट सिक्स, तो सेवेंटी वन और ट्वेंटी पॉइंट सिक्स दोनों को जोड़ेंगे तो ग्रोस लोड हो जाएगा और जोड़ के होगा नाइन्टी वन पॉइंट सिक्स, ठीक है। क्यूबिक कैपेसिटी होता है sixty one, sixty one point zero five ton, ये बॉक्स एन एच एल का होता है, तो सब याद रखिएगा। अब राजभाषा में हम लोग चलते हैं। दस क्वेश्चन राजभाषा के भी पूछे जाते हैं और बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं। छोटा चैप्टर होता है लेकिन इसमें दस में दस प्राप्त करने का कोशिश कीजिएगा। चलिए एक सौ एक। According to official language rule 1976 as amended in 1987, 2007 and 2011, select the date which come under B region from the following. मतलब राजभाषा नियम जो है उन्नीस सौ छिहत्तर में बना, फिर उन्नीस सौ सतासी, दो हज़ार सात, दो हज़ार में संशोधित जो हुआ, वो कुछ किस उसमें उस राज्य का के बारे में बताना है जो बी रीजन में आता है। तो बी रीजन में होता है गुजरात होता है, हम्म, ये आंध्र प्रदेश सी रीजन का है, मध्य प्रदेश ए रीजन का है, अंडमान निकोबार ए रीजन का है। तो इसका आंसर हो जाएगा ए। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ दो।
Since when section three three official language act come into force, section three three जो है उसमें कहा गया है कि चौदह प्रकार के डॉक्यूमेंट्स उसमें दिए गए हैं, जिसमें कहा गया है कि इन डॉक्यूमेंट्स को आप बाइलिंगुअल जारी करेंगे, यानी हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में जारी किया जाएगा। और वो जो है कम इनटू फोर्स जो एक्ट आया वो छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पैंसठ को आया, यानी कि एक सौ दो का हो जाएगा बी, ठीक है, एक सौ दो का बी। आगे देखते हैं एक सौ तीन। Which award scheme is applicable for writing story collection and novel book writing in Hindi? मतलब कहानी संग्रह और उपन्यास के लिए। तो आप जानते हैं कि वो नोवेल के लिखने वाले बहुत बड़े महान जो कवि ये थे, जो ये मुंशी प्रेमचंद थे उनका नाम था, तो उन्हीं के नाम पर यह अवार्ड शुरू किया गया है। कलम के जादूगर उन्हीं को कहा जाता था। तो 103 का डी हो जाएगा, मुंशी प्रेमचंद अवार्ड स्कीम, ठीक है। नोवेल या कोई स्टोरी लिखते हैं तो उसके लिए अवार्ड आपको दिया जाएगा मुंशी प्रेमचंद अवार्ड, ठीक है। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 104। Which cash award scheme is applicable for writing original book in Hindi on technical subject पर यदि कोई बुक लिखते हैं तो उनको लाल बहादुर शास्त्री अवार्ड दिया जाता है, ठीक है। तो 104 नंबर का हो जाएगा सी। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 105। Amongst following who is chairperson of Central Hindi Committee? केंद्रीय हिंदी समिति जो होता है सेंट्रल हिंदी कमेटी, उसके अध्यक्ष जो होते हैं वो प्राइम मिनिस्टर होते हैं। 106 देखिए। In which script Marathi language is written? Marathi language जो है किस स्क्रिप्ट में, वो भी देवनागरी में ही लिखा, लिखा गया है। पढ़ने में इसी तरह के होंगे लेकिन उसका अर्थ और कुछ अलग होता है, ठीक है। जो अब जैसे हम लोग बात जो कर रहे हैं वो हिंदी में लिख रहे हैं, ठीक है, लेकिन उन लोगों का भी जो बात होता है वो मराठी लैंग्वेज तो ज़रूर होता है, लेकिन लिखा जाता है क ख ग चाचा चीची जो भी है वो उसी तरह का लिखा जाता है, यानी कि देवनागरी स्क्रिप्ट में ही लिखा जाता है। कभी भी आप मराठा के कोई भी न्यूज़ समाचार कभी पढ़िएगा तो आपको देखने को मिलेगा। तो 106 का हो जाएगा ए। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 107। 107 number, when is world Hindi day celebrated? विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? तो वो विश्व हिंदी चौदह जन, ए, दस जनवरी को मनाया जाता है और चौदह सितंबर को भारत में हिंदी दिवस मनाया जाता है, ठीक है। तो दोनों याद रखिएगा। 108 नंबर देखिए, which of the following language is not included in eight schedule? आठवीं अनुसूची में कौन सी भाषा जो है ए, शामिल नहीं है? तो आपको मलयालम है, मैथिली है, तेलुगु है, तमिल है, बंगाली है, संस्कृत है, हिंदी है, ठीक है, लेकिन भोजपुरी नहीं है, ठीक है, इसका ये हो जाए।
इंग्लिश भी नहीं है। <clears throat> आगे देखते हैं, इंग्लिश भी नहीं है, याद रखिएगा, नेपाली है। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 109, how many language are included in eight schedule of constitution. संविधान के आठवीं अनुसूची में 22 भाषाओं को रखा गया अभी तक, ठीक है। भोजपुरी का भी डिमांड किया गया है और भी कई भाषाएँ हैं जो उन उससे संबंधित राज्यों ने डिमांड किया है कि हमारी भाषा को भी आठवीं अनुसूची में जोड़ा जाए, ठीक है। तो 110 नंबर क्वेश्चन देखिए, which article of constitution has provision regarding the official language of union of India. भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में संघ की राजभाषा के संबंध में प्रावधान है? तो उसमें 343, ठीक है। 110 का हो जाएगा सी। इसमें कहा गया है कि भारतीय संविधान जो उसकी भाषा हिंदी होगी, देवनागरी स्क्रिप्ट में लिखा होगा, और अंकों के बारे में लिखा गया है कि इंटरनेशनल प्रारूप होगा, अंतर्राष्ट्रीय प्रारूप होगा। मतलब टू जो है एक ऐसे भी हिंदी में होता है, लेकिन यही होगा टू, ठीक है। छः ऐसे होता है हिंदी में, लेकिन ये छः ऐसे ही होगा। इस तरह से आप समझ रहे हैं, एक ऐसे होता है हिंदी में, लेकिन इंटरनेशनल प्रारूप क्या है, अंतर्राष्ट्रीय ये है इंग्लिश वाला, यही इस्तेमाल किया जाएगा, यही लिखा हुआ है, ठीक है। तो 110 क्वेश्चन हो गए। और जो भी हमारा जो वीडियो देख रहे हैं उनको अच्छा लगा होगा तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, और यदि हमसे आप जुड़ना चाहते हैं तो हमारा व्हाट्सअप नंबर ज़रूर लिखिएगा। हमारा व्हाट्सअप नंबर है eight one two one three nine zero nine one six, ठीक है। इस पर आप जुड़ सकते हैं। आप किसी भी डिपार्टमेंटल एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो, या तो जेई का या ए डब्ल्यू एम ई का या वेलफेयर इंस्पेक्टर का, सभी के लिए सेम फ़ी है। थ्री थाउजेंड टोटल मटेरियल का लिया जाता है, जिसमें टोटल टॉपिक का मटेरियल आपको दिया जाएगा, ठीक है। और टेन सेट प्रीवियस पेपर भी दिया जाएगा। कुछ प्रॉब्लम होता है तो सोल्यूशन के लिए अलग से एक व्हाट्सअप नंबर भी दिया जाएगा, और जो रिकॉर्डेड क्लास जो होते हैं उसके लिंक आपको दिए जाएंगे। उसके बाद आपको यहाँ से एक रोल नंबर दिया जाएगा, जिसकी वैलिडिटी आपका जब तक रिजल्ट नहीं हो जाता है जिस पोस्ट के लिए जुड़े हैं तब तक उसकी वैलिडिटी होगी। और टेस्ट सीरीज भी यहाँ कंडक्ट किया जाता है। टेस्ट सीरीज में पार्टिसिपेट करने के लिए 150 पर मंथ टेस्ट बहुत ही जानदार शानदार होता है। 150 पर मंथ आपको टेस्ट के लिए फ़ीस देना है। यदि दिल लगा के टेस्ट देते हैं, मटेरियल पढ़ते हैं, हमारा रिकॉर्डेड क्लास देखते हैं, तो कोई रिजल्ट आपको काट नहीं सकता है, कोई नहीं आपको हटा सकता है। आपने देखा होगा कि कितने रिजल्ट हमारे इसके part-1 में देखिएगा, कितने रिजल्ट हमारे पूरे भारत भर में फर्स्ट रैंक आता है हमारा विद्यार्थी, और सेकंड रैंक थर्ड रैंक सब यहीं से आता है, ठीक है। तो फिर मिलेंगे किसी न किसी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों, धन्यवाद।